लोकसभा चुनाव में इन दलों के साथ गठबंधन को अखिलेश ने किया फाइनल, कांग्रेस का नाम सूची से बाहर। समझ गए अखिलेश के सिर्फ पीडीए ही है जीत का मंत्र, तीन छोटी पार्टियों के साथ डील की फाइनल। बसपा की चाल पर पैनी नजर और अपनी रणनीति को गुप्त रखने की कोशिश, सपा नेता ने साफ कर दी पार्टी की तस्वीर। तीन राज्यों के विधानसभा चुनाव जब से सामने आए हैं, यूपी की सियासत में हलचल तेज नजर आ रही है। बीजेपी को प्रचंड जीत इन विधानसभा चुनावों में हासिल हुई और इसके बाद समाजवादी पार्टी अब अलग रणनीति पर काम करती हुई दिखाई भी दे रही है। सपा ने लोकसभा चुनाव से पहले यूपी में हुए विधानसभा चुनावों में छोटे दलों के साथ गठबंधन किया था। पार्टी के रणनीतिकारों की माने तो अपना आधार बढ़ाने की कोशिश में सपा का फोकस पिछड़ा, दलित और अल्पसंख्यक यानी कि पीडीए पर ही रहेगा। अखिलेश यादव ने पार्टी की बैठक में साफ कर दिया है कि किन दलों के साथ पार्टी का गठबंधन चलने वाला है और किन से बातचीत चल रही है, इसको लेकर के अभी तस्वीर जग जाहिर ना की जाए। छोटे दलों के साथ गठबंधन की रणनीति के साथ ही सपा ने विधानसभा चुनाव लड़ा था और इसी रणनीति पर लोकसभा चुनाव लड़ने की तैयारी है। सपा के जिन पार्टियों के साथ गठबंधन की खबर लगभग पक्की है, उनमें राष्ट्रीय लोकदल, सुहेलदेव भारतीय समाज पार्टी, महान दल, अपना दल कमेरावादी और जनवादी सोशलिस्ट पार्टी, जिसका नाम बदलकर अब जन जनवादी पार्टी रख दिया गया है, शामिल हैं। इसके अलावा कुछ अन्य पिछड़ा वर्ग आधारित छोटे दलों के साथ भी गठबंधन किया जा सकता है। आप सोच रहे होंगे कि ओपी राजभर तो सपा गठबंधन से दूर जा चुके हैं, फिर हमने आखिर सुहेलदेव पार्टी का नाम क्यों लिया? दरअसल अखिलेश यादव ने ओम प्रकाश राजभर के पुराने सहयोगी महेंद्र राजभर द्वारा स्थापित सुहेलदेव स्वाभिमान पार्टी के साथ नया समझौता किया है। इस पार्टी के एक सम्मेलन में बतौर मुख्य अतिथि वो शामिल भी हो चुके हैं। यही वजह है कि सपा के तमाम कार्यक्रमों में अब भी पीले झंडे नजर आते हैं। इंडिया गठबंधन की कुछ बड़ी पार्टियां सपा को केवल यूपी में आधार वाली पार्टी बताकर उसकी ताकत को कमतर आंक रही है। यही वजह है कि सपा अब कांग्रेस ज्यादा भाव देने की इच्छा में नहीं है। राजस्थान में सपा नेता राष्ट्रीय लोकतांत्रिक पार्टी यानी कि आर एल पी, जिसके मुखिया हनुमान बेनीवाल हैं, उनसे भी संपर्क साध रहे हैं। पीडीए गठबंधन को विकसित करने के लिए अखिलेश यादव अपनी रणनीति पर इसी तरह आगे भी बढ़ रहे हैं। अगर इस फॉर्मूले से लोकसभा चुनाव में सपा को ज्यादा सीटें मिलती हैं तो फिर इंडिया ब्लॉक के नेताओं के बीच अखिलेश की स्थिति और भी ज्यादा मजबूत हो जाएगी। अपना दल कमेरावादी की पल्लवी पटेल, महान दल के केशव देव मौर्य और जनवादी सोशलिस्ट पार्टी के संजय चौहान खुलेआम गठबंधन का ऐलान कर चुके हैं। मध्य प्रदेश विधानसभा चुनावों में महान दल के केशव देव मौर्य ने सपा उम्मीदवारों के लिए प्रचार भी किया था। हालांकि यहां गठबंधन का कोई भी उम्मीदवार नहीं जीत सका। एमपी की जतारा सीट पर सपा उम्मीदवार आर आर बंसल को सिर्फ पंद्रह हजार वोट मिले थे, जबकि इसी सीट पर जब उन्होंने दो हज़ार अठारह में चुनाव लड़ा था तो उन्हें छब्बीस हजार वोट मिले थे। मध्य प्रदेश के प्रदर्शन से भी अखिलेश यादव खुश नहीं हैं और यही वजह है कि अब UTTARPRADESH पर वो पूरी निगाहें टिकाकर बैठे हैं। लोकसभा चुनाव में समाजवादी पार्टी का प्रदर्शन न सिर्फ केंद्र में सत्ता की राह तय करेगा, बल्कि UTTARPRADESH में आने वाले चुनावों से पहले भी सपा की ताकत का नमूना जाहिर करेगा। Bureau report, media Halchal.